हाय एवरीवन, मैं तरुण चौहान आप सभी का अपने YouTube channel Landman And The landbrug पर स्वागत करता हूं। हम यहां कृषि से जुड़ी जानकारी के बारे में जानते हैं। हमने अपनी पिछली वीडियो में पढ़ा था कि हरियाणा के हिसार में स्थित हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय में अंतिम वर्ष के छात्रों की औद्योगिक इंटर्नशिप कैसे लगती है। और आज हम अपनी इस वीडियो में पढ़ेंगे रबी फसलों में लगने वाले कीड़ों के बारे में और उनके उपचार के बारे में। तो सबसे पहले हम जानेंगे गेहूं में लगने वाले कीड़ों के बारे में। सबसे पहले हम पढ़ेंगे Wheat Aphid के बारे में। वैज्ञानिक नाम इसका मैक्रोसिफम मिस्कंथी होता है। Aphididae family, order Hemiptera. Hindi में हम इसे गेहूं का मोयला कहते हैं। बात करें इसके द्वारा किए जाने वाले नुकसान की, तो यह मोयला क्या करता है, पौधों के रस को चूस लेता है। और अगर हम बात करें कि सबसे ज़्यादा ये नुकसान कब करता है, तो सबसे ज़्यादा नुकसान जो है ये जब मौसम ठंडा हो तब करता है, और जब वातावरण जो है बादलवाई हो उस समय पर जो है ये सबसे ज़्यादा नुकसान करता है। अब हम बात करते हैं कि भाई हम इसका manegement कैसे करते हैं, इसका उपचार कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम स्प्रे कर सकते हैं डाईम्यूथिएट तीस ईसी की, या फिर आप जो हैं स्प्रे कर सकते हो डाईमिथोन मिथाइल पच्चीस ईसी की। यह मोयला जो है गेहूं के साथ साथ मस्टर्ड यानी सरसों में भी आता है। गेहूं में दूसरा जो कीड़ा लगता है वो लगता है Armyworm. साइंटिफिक नेम यानी वैज्ञानिक नाम इसका होता है Mythimna separata, family Noctuidae, order Lepidoptera. Hindi में हम इसे सेना कीड़ा कहते हैं। हम बात करेंगे इसके द्वारा किए जाने वाले नुकसान के बारे में। तो सेना कीड़ा जो है ये आपको ऐसा लगेगा जिस भी खेत में इसने हमला कर रखा हुआ ऐसा लगेगा जैसे कि किसी जानवर ने खा रखा हो। ये नई पत्तियों पर पहले हमला करता है और पुरानी पत्तियों पर बाद में हमला करता है। अब बात करें अगर हम इसके manegement यानी इसके उपचार की, तो इसके उपचार के लिए आपको जो है खेत में स्प्रे करनी पड़ेगी 500 सौ एम एल डाइक्लोरवोस पचासी एस एल की। गेहूं में अगला जो कीड़ा आता है वो आता है Ghujia weevil. साइंटिफिक यानी वैज्ञानिक नाम इसका होता है Toniomycus indicus, family Curculionidae, order Coleoptera. अब हम बात करते हैं Ghujia weevil के द्वारा किए जाने वाले नुकसान के बारे में। तो इसका नुकसान जो है जब गेहूं उगता है यानी शुरुआत के दिनों में अक्टूबर नवंबर में इसका नुकसान ज़्यादा होता है। अब बात करें इसके manegement यानी उपचार के बारे में, तो आप जो हैं एक किले में 10 किलो डस्ट मेलाथियोन पाँच डी का इस्तेमाल करके इससे छुटकारा पा सकते हैं। अगला जो कीड़ा लगता है गेहूं में वो लगता है Gram pod borer. वैज्ञानिक नाम इसका Helicoverpa armigera, family Noctuidae, order Lepidoptera. Hindi में हम इसे चना फली छेदक कहते हैं।
बात करें अगर हम इसके द्वारा किए जाने वाले नुकसान की, तो ये जो है जब गेहूँ पकने को होता है, जब पकने को गेहूँ हो जाता है, उस समय पर जो है ये नुकसान करता है। और जिस खेत में आपने पहले कपास बोई थी, यानी कपास वाले खेत में अगर आपने गेहूँ कर रखा है, तो उस खेत में जो है ये इसके आने का चांसेस जो हैं वो बढ़ जाते हैं। गेहूँ में अगला जो कीड़ा लगता है वो लगता है Termites. वैज्ञानिक नाम इसका ओडोंटोटर्म्स ऑब्सेस होता है। फैमिली टर्मिटिडी, ऑर्डर आइसोप्टेरा। हिंदी में हम इसे दीमक कहते हैं। बात करें अगर हम दीमक के द्वारा किए जाने वाले नुकसान की, तो दीमक जो है बुआई से लेकर और कटाई तक फसल को जो है नुकसान पहुंचाती है और इसमें जो है पेड़ जो है वो सूख जाता है, आप उसे आसानी से जो है उखाड़ सकते हैं। अगर आप अपनी फसल को दीमक से बचाना चाहते हैं तो आपको जो है बीज का उपचार करके फिर उसको जो है बोना पड़ेगा, सोइंग करनी पड़ेगी। तो अगर आप, आपको ना एक किलोग्राम बीज का उपचार चार एम एल क्लोरोफायरोफोस बीस से करना पड़ेगा, तब जो है आप अपनी फसल को दीमक के प्रभाव से बचा सकते हैं। अब हम जानेंगे मस्टर्ड यानी सरसों में लगने वाले कीड़ों के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Painted bug के बारे में। वैज्ञानिक भाषा में हम इसे बगरडा हिलैरिस कहते हैं। फैमिली इसकी पेंटाटोमिडी होती है और ऑर्डर इसका हेमिप्टेरा होता है। हिंदी में हम इसे चित्रित बग कहते हैं। बात करें अगर हम बग के द्वारा किए जाने वाले नुकसान के बारे में, तो बग जो है पेड़ के रस को चूस लेता है। रस को चूस लेने से क्या होता है कि जो पेड़ होता है वो सूख जाता है और मुरझा जाता है। बात करें इसके manegement यानी उपचार के बारे में, तो इसके उपचार के लिए यानी manegement के लिए आप क्या कर सकते हैं, क्विनालफॉस पच्चीस ईसी को 200 से 250 लीटर पानी में मिला करके खेत में आप स्प्रे कर सकते हैं। सरसों में Bihar hairy caterpillar, हिंदी में हम इसे बिहार हेयर इल्ली भी कहते हैं। वैज्ञानिक भाषा में हम इसे स्पाइलोसोना ओब्लिक कहते हैं। फैमिली आरेक्टिडी होती है इसकी और ऑर्डर लेपिडोप्टेरा होता है। बात करें अगर इसके द्वारा किए जाने वाले नुकसान के बारे में, तो ये पत्तियों को खा जाता है और तने और टहनियों के नरम हिस्से को भी खा जाता है। बात करें इसके manegement के बारे में, तो आप इसके manegement यानी उपचार के लिए एक किले में दस किलो के हिसाब से मेलाथियोन के साथ डस्टिंग कर सकते हैं। मेलाथियोन पाँच परसेंट के साथ डस्टिंग कर सकते हैं।